Hello friends, welcome to my YouTube channel Vijay's home kitchen. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल paneer के पराठे। होते तो ये बहुत सिंपल हैं, बट इन्हें बनाना बहुत ही ट्रिकी होता है। चलिए मैं आपको बनाना बताती हूँ paneer प्याज के पराठे with some tips and tricks. तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। पनीर पराठे बनाने के लिए पहले मैं इसका डो तैयार करूँगी। अगर आपके पास डो रखा हुआ है तो आप उसका भी बना सकते हैं, बट अगर आपके पास नहीं है और आप paneer के लिए स्पेशली डो तैयार कर रहे हैं तो उसमें कुछ चीज़ें हैं जो आप ज़रूर ऐड ऑन करिएगा। ये मैंने इसमें Salt डाल दिया है एक टीस्पून, और मैं इसमें डालूंगी अजवाइन थोड़ी सी। अजवाइन से क्या होता है, अजवाइन डाइजेशन में बहुत हेल्प करती है और टेस्ट भी एनहेंस होता है पराठों में। ये मैं चुटकी भर ऐड कर दूंगी इसके अंदर। और मैं इसके अंदर मोमन के लिए डालूंगी थोड़ा सा ऑयल। ऑयल टू टीस्पून मैं इसके अंदर ऐड करूंगी और ऑयल के साथ मैं इसे बहुत अच्छे से पहले मिक्स कर लूँगी और उसके बाद मैं इसका एक डो तैयार कर लूँगी। इसका डो आपको बहुत ही सॉफ्ट लगाना होगा, तो बहुत अच्छे से आप इसका डो हाथ से मसल मसल के लगाइएगा। अगर आपके पास आपका नॉर्मल रोटी का आटा रखा हुआ है तो आप उससे भी ये पराठे बना सकते हैं, बट अगर नहीं है तो इसमें जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं वो ज़रूर ऐड करिएगा। ये देखिए हमारा डो रेडी है, ये बहुत सॉफ्ट डो तैयार हुआ है। अब मैं इसे कवर करके हाफ एन आवर के लिए रख दूंगी। इस बीच में मैं अपने मसाले की तैयारी कर लेती हूँ। ये फिलिंग के लिए मैंने paneer लिया है, ये होममेड paneer है। इसकी वीडियो आप मेरी पिछली वीडियो में जाके देख सकते हैं। इसे ग्रेट कर लूँगी।
एक टिप आपके लिए, आप फ्रिज में से तुरंत निकाल के इसे ग्रेट कर लीजिएगा और इसमें मसाले तभी मिलाना जब पराठे बनाने हो।
ये देखिए अच्छे से ग्रेट हो गया है। अब मैं इसमें मैंने Onion चॉप करके रखी थी और ग्रीन चिलीज़ वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी और थोड़ा सा मैंने अदरक ग्रेट करके रखा था, ये सब चीज़ें मैं इसके अंदर ऐड कर लूँगी। और इसके अंदर मैं कुछ मसाले भी ऐड करूँगी। मसालों में सबसे पहले मैंने one and half teaspoon salt add किया और Salt आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। और मैंने इसमें ब्लैक Salt भी ऐड किया एक टीस्पून। मैंने इसमें एक टीस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर भी ऐड किया और ये मैंने काली मिर्च पाउडर ऐड किया है हाफ़ टी स्पून और मैंने इसमें Amchur Powder ऐड किया है हाफ़ टी स्पून। अब मैं इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और अपना आटा भी चेक कर लेते हैं कि वो हुआ है या नहीं। ये देखिए अच्छे से हमारा आटा हो गया। अब मैं इसकी लोइयाँ तोड़ लूँगी और लोइयाँ जो मैं इसकी लूँगी वो अच्छे से राउंड करके राउंड करके मैं उसमें आटा डस्ट करके उसे अच्छे से उसको कटोरी का शेप दूंगी थंब और फिंगर की हेल्प से। देखिए इस टाइप से आपको करना है और ये कटोरी का शेप आपको देना है और इसका जो कॉर्नर है वो थिक रखना है, मोटा रखना है और सेंटर भी आपको इसका थोड़ा मोटा रखना है। ये देखिए अच्छे से कटोरी की शेप आ गई है इसकी। अब मैं इसमें बहुत अच्छे से इसमें फिलिंग भर लूँगी और आपको इसको बहुत अच्छे से प्रे थंब से प्रेस करते हुए इसकी एक लोई तैयार करनी है। और आपको लग रहा होगा मैंने इतना Paneer डाला है, इसकी लोई नहीं बनेगी, बहुत आराम से बन जाएगी। जिस तरीके से मैं बना रही हूँ आप इस तरीके से इसको प्रेस करते हुए इसकी लोई तैयार करिएगा। और मैं इसकी अब सारी लोइयाँ तैयार करके रख लेती हूँ, फिर आपको इसको बेल के भी दिखाती हूँ। ये मैंने रोलिंग बोर्ड ले लिया है। अब मैं क्या करूँगी, अपने हाथ पाम से ही इसे प्रेस करके हुए बहुत हल्के हाथ से आपको ये करना है। इसको थोड़ा सा राउंड शेप देके उसके बाद मैं रोलिंग पिन से इसे रोल करूँगी और ये बहुत अच्छे से रोल हो जाएगा, इसे फिलिंग भी बाहर नहीं आएगी। देख रहे हैं आप कितने अच्छे से ये रोल हो रहा है। आपको अगर पतला बनाना है तो आप पतला कर सकते हैं, मोटा रखना है तो आप थोड़ा मोटा भी रख सकते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से बिल गया। अब मैं इसे तवे पे सेक लूँगी और मैं सेकने के लिए आयरन का तवा यूज़ कर रही हूँ, आप नॉन स्टिक पे भी सेक सकते हैं। तो ये देखिए मैं दोनों साइड से इसे अलट पलट के अच्छे से सेक लूँगी। ये देखिए मैंने इस पे दोनों साइड से घी लगा दिया और ये देख रहे हैं इसमें थोड़ा सा फूल भी रहा है मैं ये paratha. अगर आप मेरे तरीके से अगर ये पराठे बनाएंगे तो डेफिनेटली paratha हमेशा फूलेगा और कभी फटेगा भी नहीं।
ये देखिए हमारे पराठे बिल्कुल रेडी हैं और देख रहे हैं आप कितने अच्छे पराठे बने हैं। और अब मैं इसे मक्खन के साथ सर्व करूंगी। ये होममेड मक्खन है, इसकी भी रेसिपी मैंने अभी शेयर करी थी अपने ब्लॉग्स में, मैं उसका लिंक आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये देख रहे हैं कितने कुरमुरे पराठे बने हैं, ये बहुत यम्मी बने थे ये पराठे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ मेरा ये वीडियो शेयर करना मत भूलना। और अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलती हूँ अब मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।